हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। दोस्तों, इस लाइव स्ट्रीम में हम लोग इलेवेंथ क्लास का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है व्रत्तीय गति। तो सभी बच्चे हेडिंग लगाएं, व्रत्तीय गति, Circular Motion, व्रत्तीय गति। इसके बारे में जो भी बेसिक्स हैं वो अपन आज डिस्कस करेंगे और इसके रिगार्डिंग जो एडवांस डिस्कशन है वो कल की क्लास में होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। Very good evening to all of you, सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, whichever you feel connected with, let's get started. सबसे पहली बात, व्रत्तीय गति, Circular Motion का मतलब होता है वृत्त में गति। अगर कोई वृत्त के अंदर गोल गोल घूमे उसकी परिधि के ऊपर, तो उस प्रकार की गति को बोलते हैं अपन व्रत्तीय गति, Circular Motion. सर्किल के अलोंग घूमना। एक और बात, सिंपल भाषा में गोल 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 चक्कर लगाना, that is your व्रत्तीय गति, Circular Motion. अब इससे संबंधित बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोगों ने बना रखी हैं समझने के लिए और परिभाषित कर रखी हैं। जैसे मान लीजिए आप एक गोले में गोल गोल घूमते हैं, जब आप एक गोले में गोल गोल घूमते हैं तो आप दो प्रकार के विस्थापन तय करते हैं। पहला विस्थापन, जैसे मान लो आप यहां से चलना शुरू किए, फर्स्ट पॉइंट से आप चलना शुरू किए और पॉइंट नंबर दो तक आप गए, हम्म, तो आपने दो तरह के यहाँ पे विस्थापन तय किए। एक तो है ये जो आपने तय किया जिसे हम लोग कहते हैं रेखीय विस्थापन, एस आप इसको बोल सकते हो, और दूसरा आपने जो ये कोण तय किया थीटा, इसे हम कहते हैं कोणीय विस्थापन। तो यहां पे दो तरह के विस्थापन हैं, एक है रेखीय विस्थापन जो कि आपका है एस, और एक आपका है कोणीय विस्थापन जो कि आपका है थीटा। इससे पहले एक और बेसिक बात मैं आपको बताऊंगा जो आपने क्लास नाइन्थ में सीखी होगी कि जब आप वृत्तीय गति करते हैं तो एक बात ध्यान रखें कि वृत्तीय गति में हर बिंदु पर आपका वेग बदलता है। जब आप इस बिंदु पर हैं तो यहाँ पे आप स्पर्श रेखा बनाएंगे, आपके वेग की दिशा ये होगी। जब आप इस बिंदु पर हैं आप स्पर्श रेखा बनाएंगे, आपके वेग की दिशा ऐसे होगी। जब आप इस बिंदु पर हैं आप स्पर्श रेखा बनाएंगे, आपके वेग की दिशा ये आएगी। जब आप यहाँ पर हैं आप स्पर्श रेखा बनाएंगे, वेग की दिशा ये होने वाली है। इस बिंदु पर स्पर्श रेखा बनाएंगे, वेग की दिशा ये है। इस बिंदु पर स्पर्श रेखा बनाएंगे, वेग की दिशा ये है। मतलब वृत्तीय गति में हर एक पॉइंट पे आपके वेग की दिशा बदलती रहती है, मतलब वहां पे आपको त्वरण देखने को मिलता है। इसको मैं आगे आने वाले समय में काम में लूंगा। फिलहाल ये बात समझें कि जो आपने रेखीय विस्थापन तय किया और जो आपने कोणीय विस्थापन तय किया, दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर कोणीय विस्थापन जो है वो अपने आप में एक सदिश राशि है और उस सदिश राशि की अपन निकालेंगे दिशा। अब ध्यान दें, इसकी दिशा के लिए आपको एक रूल काम में लेना पड़ेगा, राइट हैंड थंब रूल। कौन सा रूल काम में लेना पड़ेगा? राइट हैंड थंब रूल, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम। यह आपको काम में लेना पड़ेगा, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम, राइट हैंड थंब रूल। क्या करना है आपको, जिस तरफ आपकी, जिस दिशा में आपकी वस्तु व्रत्तीय गति कर रही है, Circular Motion कर रही है, सीधे हाथ की उंगलियों को आपको उस दिशा में घुमाना है, तो अंगूठा जो है वो आपको दिशा प्रदान करेगा। फिर से वापस सिंसियर होकर के चीज़ों को सीखना है कि अगर आप कोणीय विस्थापन की दिशा निकालने का प्रयास कर रहे हैं तो आपको सीधे हाथ के अंगूठे को जिस तरफ भी व्रत्तीय गति हो रही है उस दिशा में घुमाना है। अंगूठा आपको बताएगा कोणीय विस्थापन की दिशा। और यही चीज़ अपन ऐसे भी कर सकते हैं कि अगर आपकी वस्तु यूं घूम रही हो तो आपको उंगलियों को घुमाना है आपकी वस्तु की गति की दिशा में, और अंगूठा अंदर की तरफ है तो वो आपको बताएगा कोणीय विस्थापन। और वैसे कोणीय विस्थापन थीटा को आप ढूंढना चाहें तो जैसे आपका वस्तु यहाँ पर है, आप वस्तु को देखिए वो यहाँ पहुँच गई, मतलब आप आंख को पॉइंट नंबर एक पे रखिए, पॉइंट नंबर एक से टू को देखने में ये जो एंगल बना है, मेरा हाथ ऐसे था, पॉइंट नंबर टू पे वस्तु पहुंची, मेरी आंख ने जो एंगल स्वाइप किया है उस वस्तु को देखने में, वही आपका क्या है, कोणीय विस्थापन, अगर आप समझना चाहें। और जो थीटा है उस थीटा को अपन दो तरह से दिखा सकते हैं। एक तो थीटा को हम लोग डिग्री में दिखाते हैं, दूसरा हम इसको रेडियन में दिखाते हैं। समझे बात को, एक तो थीटा को हम डिग्री में दिखाते हैं और दूसरा थीटा को हम रेडियन में दिखाते हैं। डिग्री में जैसे 360 डिग्री है, 180 डिग्री है, तो एक्चुअल में 180 डिग्री जो है वो पाई रेडियन होता है, पाई 180 के लिए यूज होता है। तो 180 डिग्री जो है वो होता है पाई रेडियन, मेजरमेंट यूनिट है। तो 360 डिग्री कितना होगा, 2 पाई रेडियन। हम्म, अगर अपन बात करें नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री कितना होगा, पाई बाय टू। समझ रहे हैं? तो इस तरह से आपका डिग्री और रेडियन का चक्कर चलता है। 180 मतलब पाई, 360 मतलब 2 पाई और 90 डिग्री मतलब पाई बाय टू। अब यहाँ पे एक और रिलेशन मैं निकालने की कोशिश करूंगा। मान लो इसकी त्रिज्या कैपिटल आर है, तो ये जो एस है ये अपने आप में क्या है, चाप है। तो अपन ने फॉर्मूला पढ़ा होगा arc upon radius is equals to angle. या आपने कभी ना कभी पढ़ा होगा कोण बराबर चाप बटा त्रिज्या। तो कोण है थीटा, चाप है एस, त्रिज्या है कैपिटल आर। तो यहां से सूत्र निकल के आ गया एस बराबर capital R into theta. Clear सभी को? एस बराबर कैपिटल आर इंटू थीटा। तो समझें, एस आपका क्या है यहां पे? रेखीय विस्थापन। थीटा क्या है आपका? कोणीय विस्थापन। अब दिमाग लगाइएगा, रेखीय विस्थापन को जब आप समय के साथ जोड़ोगे तो इससे बनेगा रेखीय वेग। इसमें अगर मैं समय को, समय को इसके अंदर एंटर कराऊं तो उससे क्या बनेगा? रेखीय वेग। रेखीय वेग का मतलब होगा कि रेखीय विस्थापन एकांक समय में वस्तु कितना तय कर रही है। दूसरा, अगर कोणीय विस्थापन को मैं समय के साथ जोड़ूं तो उससे बनेगा कोणीय वेग। क्या बनेगा? कोणीय वेग। रेखीय वेग v बराबर होगा रेखीय विस्थापन डिवाइड बाय समय, कि एकांक समय में वस्तु कितना रेखीय विस्थापन तय करती है वो आपका v होगा। कोणीय वेग को अपन शो करते हैं ओमेगा से। ध्यान से देखिएगा, W होता है ऐसा और W को दोनों तरफ से सिकोड़ दो तो ये बनता है ओमेगा। ठीक है, W को दोनों तरफ से सिकोड़ दो तो ये बनता है ओमेगा। बोलते हैं इसको O M E G A, omega. तो ओमेगा कोणीय वेग का सिंबल है। कैसे लिखेंगे? कितना कोण, कितना कोण आपने तय किया एकांक समय में, कितना कोणीय विस्थापन आपने एकांक समय में तय किया, वो आपका ओमेगा बनेगा। तो चीज़ों को समझना है, बहुत ज़्यादा आसान है। आपने कितना रेखीय विस्थापन तय किया एकांक समय में, रेखीय वेग के नाम से कहलाएगा। कितना आपने कोण स्वाइप किया, कितना आंख को उठाया एक सेकंड में, वो कहलाएगा आपका कोणीय वेग। ओमेगा की जो दिशा है वो वही होगी जो थीटा की है, और थीटा की दिशा निकालना मैंने आपको सिखाई दिया है, राइट हैंड थंब रूल। किससे देखेंगे? राइट हैंड थंब रूल से। अब अगर ऐसा हो कभी जीवन में कि आपकी वस्तु जैसे मान लो यहां पे है किसी समय, और इस समय जो कोण है, इस समय जो कोण है वो कोण है थीटा वन। आपकी वस्तु यहां से चल के यहां तक जाती है, अभी समय है टी वन, वस्तु वन से चल के टू पे आती समय हो गया टी टू। अभी विस्थापन कितना है?
अभी जो इसका ये है एंगल है वो कितना है, थीटा टू है। तो इस केस में आपकी वस्तु कहाँ से चल के कहाँ तक गई है, आपकी वस्तु वन से टू तक चल के गई है, ठीक है। तो ये होगा डेल्टा एस। अगर रेखीय की बात करें तो डेल्टा एस बराबर होगा S two minus S one. अब इसमें एस टू क्या है, यहां से यहां तक का एस टू है, यहां से यहां तक का एस वन है, और जो विस्थापन आपने तय किया है वो विस्थापन ये वाला है delta S, S two minus S one. तो यहाँ पे रेखीय वेग होगा डेल्टा एस अपॉन में डेल्टा टी। कोई कंफ्यूजन नहीं। अब कोण की बात करें तो पहले कोण कितना था, थीटा वन, अभी कितना है थीटा टू। तो आपने टी वन से टी टू मतलब वन से टू तक जाने में ये वाला कोण कवर किया है, तो यहाँ पे डेल्टा थीटा होगा theta two minus theta one, तो ओमेगा लिखा जाएगा delta theta upon delta T, क्योंकि, क्योंकि वस्तु थीटा वन कोण पे पहले से थी, अब गई है थीटा टू पे, तो ये कितना चली, तो ये वाला जो कोण है ये होगा पूरा कोण theta two minus theta one. तो इस फॉर्मूले को भी याद रखें, जैसे अपन लोग पहले थर्ड चैप्टर में पढ़ रहे थे, ये फॉर्मूले इस तरह से यहाँ भी काम में आ सकते हैं। तो ये आपका हो गया रेखीय वेग का फॉर्मूला, ये हो गया आपका कोणीय वेग का फॉर्मूला। एक और बात, इनका ताक्षणिक का फॉर्मूला भी बना सकते हैं अपन। जिसने चैप्टर नंबर थर्ड को दिल और जान से पढ़ा है उसको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा जल्दी समझ में आती हैं। देखो अब बात कुछ ऐसी है कि अगर इसको लें ताक्षणिक में, ताक्षणिक कोणीय वेग, तो ताक्षणिक कोणीय वेग क्या होगा, ओमेगा ताक्षणिक, आपको पता है ये क्या होता है, डेल्टा, ये जो ओमेगा है इस ओमेगा में एक लिमिट लगानी पड़ेगी, delta T tending to zero. याद करो chapter number third, limit delta T tending to zero किसमें लगाओगे, delta theta upon delta T में। तो ओमेगा ताक्षणिक को इंग्लिश में बोलते हैं इंस्टेंटेनियस, उसका फॉर्मूला बनेगा।
ओके, तो एक बार वापस से देखना पड़ेगा, ये थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गया था। चलिए, तो इंस्टेंटेनियस की बात चल रही थी, आई होप आप लोग थोड़ा कैचअप कर लेंगे इस चीज़ में। इंस्टेंटेनियस की बात चल रही थी, लिमिट लगाने से इंस्टेंटेनियस निकल के आता है, है ना। तो चेकआउट करें, limit delta t tending to zero, तो limit delta t tending to zero लगेगी किसमें, delta theta upon delta t में, तो ये बन जाएगा d theta upon d t. तो यहाँ से ओमेगा ताक्षणिक आपको मिल जाएगा। सही है बात, क्लियर है यहाँ तक। उसके बाद आगे बात करते हैं, इधर देखें तो ताक्षणिक रेखीय वेग, ताक्षणिक रेखीय वेग की अगर बात करें तो यहां से v ताक्षणिक, v ताक्षणिक निकल के आएगा, लिमिट लगानी पड़ेगी, ये तो आपने थर्ड चैप्टर में पढ़ा भी है, limit delta t tending to zero delta s upon delta t, तो ये बन जाएगा d s upon d t, v instantaneous. Clear. तो ये सारे फॉर्मूले वगैरह दिमाग में फिट रहने चाहिए, चीज़ें दिमाग में क्लियर होनी चाहिए, चीज़ें क्या चल कैसे रही हैं, ताक्षणिक कोणीय वेग का पूरा आइडिया आइडिया होना चाहिए, ताक्षणिक रेखीय वेग का पूरा आइडिया आपको होना चाहिए। कुछ नहीं है, बस इसमें ही delta t tending to zero करना है और इसका लॉजिक चैप्टर नंबर थर्ड में आप जान चुके हैं। अगर नहीं सीखा है वहाँ पे तो वीडियो देखना पड़ेगा, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी वाला वीडियो देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा आपको। बढ़िया। बाकी जिन बच्चों को समझ में आ गया एक बार थम्स अप दे दो ताकि समझ में आ जाए कि सब कुछ सही चल रहा है। अब ये तो क्लियर हो गया कि रेखीय विस्थापन के संबंध में रेखीय वेग मिलता है और कोणीय विस्थापन के संबंध से हमें कोणीय वेग मिलता है। तो क्या कोणीय वेग और रेखीय वेग में कोई रिलेशन है, उसको निकालने की कोशिश करते हैं। ये जो समीकरण है इसी समीकरण को आप थोड़ा सा मॉडिफाई कर दें, अगर दोनों ओर समय के सापेक्ष आप अवकलन कर दें, दोनों ओर समय के सापेक्ष अगर आप अवकलन कर दें तो इधर हो जाएगा d s upon d t, r constant है उसको छोड़ दीजिए, थीटा हो जाएगा d theta upon d t. तो अगर समय के सापेक्ष अगर आप दोनों तरफ अवकलन कर दें तो यहाँ पे भी डिवाइड बाय डी टी, यही तो हुआ। आप अवकलन जानते हैं, मैंने पढ़ा रखा है आपको, d y by d x मतलब y का अवकलन x के सापेक्ष, तो मैंने यहाँ पे इसका अवकलन किया समय के सापेक्ष, क्योंकि s बदल रहा है समय के साथ, r समय के साथ नहीं बदल रहा है इसलिए वो कांस्टेंट है। R क्या है, त्रिज्या, समय के साथ नहीं बदल रही है। देखो अगर आप समय के साथ चल रहे होगे तो आपका s भी बदल रहा होगा और आपका थीटा भी बदल रहा होगा, इसलिए बोल रहा हूं मैं d s upon d t d theta upon d t, क्योंकि s और थीटा दोनों समय के साथ बदल रहे हैं। परंतु r क्या है जी, r नियत है। तो यहां से अब देखो d s upon d t आपका v हो गया, रेखीय वेग, है ना। व्हाट्सएप में हटाने पड़ेंगे थोड़ी देर के लिए। आर जो है आपका आर रहेगा और d theta upon D T आपका ओमेगा है, तो यहाँ से रिलेशन निकल के आ गया v बराबर आर ओमेगा। इसको कभी मत भूलना, ये रेखीय वेग और कोमे-, अ, कोणीय वेग के बीच का रिलेशन है। और मात्रक भी बता देता हूँ मैं आपको, जो मात्रक की बात करें तो यहाँ पे रेखीय वेग का मात्रक होगा मीटर प्रति सेकंड और यहाँ पे थीटा का होता है रेडियन, समझाया था ना अभी, तो रेडियन पर सेकंड। तो रिलेशन को भूलना नहीं है, यहाँ से आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि चीज़ें किस प्रकार से चल रही हैं, ठीक है। तो ये अपन को इस तरह से दिखना पड़ता है ताकि बातें समझ में आए। तो v बराबर r इंटू ओमेगा, यहाँ से आपको चीज़ें समझ में आएंगी। ये रिलेशन आपको जो है याद कर लेना है, इसको लर्न कर लेना है। V बराबर r इंटू ओमेगा, v बराबर r इंटू ओमेगा, आपका रेखीय वेग बराबर त्रिज्या इंटू कोणीय वेग। इसको भूलना नहीं है। अब कुछ बच्चे इसको ऐसे भी याद रखते हैं, v बराबर ओमेगा r, एक ही बात है, r omega लिखो चाहे ओमेगा r लिखो, ठीक है, समझ में आ गया यहाँ तक। और ये सब चीज़ें आपको दिमाग में होनी चाहिए। अब आप बोलोगे कि सर कोई और रास्ता है क्या कि अपन ये रिलेशन निकाल सकें, इनको अपन रिलेट कर सकें, या फिर कोई और डेरिवेशन का तरीका जिससे अपन वो डेरिवेशन कर सकें। तो बहुत सारे अलग-अलग मेथड्स भी होते हैं जिनसे आप सेम चीज़ को डिराइव कर सकते हो। सेम चीज़ को बताता हूँ मैं आपको कैसे। यही सेम रिलेशन देखना, जैसे आपको पता है कि अगर इसका मेथड नंबर टू बताता हूँ, समझ में आ जाए मैसेज जरूर कर दिया करो। मेथड नंबर टू देखो इसका, 360 डिग्री का जब कोणीय विस्थापन होगा तो एक चक्कर देखने को मिलेगा अपन को, क्योंकि अगर आपकी वस्तु यहां से चलना शुरू करे और घूम करके वापस यहीं पे आ जाए तो एक चक्कर, अगर वस्तु यहां चले घूम करके वापस यहीं पे आ जाए तो एक चक्कर में कितने डिग्री का कोण होगा, 360। तो 360 डिग्री में एक चक्कर मतलब 2 पाई रेडियन में एक चक्कर होगा। एक चक्कर में रेखीय विस्थापन कितना होता है, तो 2 पाई हो गया कोणीय विस्थापन, एक चक्कर में रेखीय विस्थापन पूरी परिधि के बराबर होगा, अर्थात 2 पाई आर के बराबर होगा। यह है कोणीय विस्थापन थीटा और यह है रेखीय विस्थापन एस। तो इस बात को समझें कि एक चक्कर में कोणीय विस्थापन है 2 पाई और आपका रेखीय विस्थापन है परिधि के बराबर 2 पाई आर. तो 2 पाई रेडियन में विस्थापन कितना है, 2 पाई आर. तो एक रेडियन में विस्थापन कितना होगा, एक रेडियन में विस्थापन होगा आपका 2 पाई आर बटा 2 पाई।
सही है। तो थीटा रेडियन में आपका विस्थापन कितना होगा, थीटा रेडियन में विस्थापन होगा, ये कट जाएगा, आर बचेगा। थीटा रेडियन में अगर एक रेडियन में विस्थापन इतना है तो थीटा में होगा आर इंटू थीटा, और थीटा रेडियन में जो भी विस्थापन है उस विस्थापन को अपन लोग जो है बोलें तो वो कितना होगा, आर थीटा। मतलब थीटा रेडियन में जो रेखीय विस्थापन है, रेखीय विस्थापन है वो एस है, तो यहाँ से रिलेशन आता है एस बराबर आर थीटा, जो रिलेशन आपने यहाँ पे समझा था। तो चाहे आप ऐसे समझें चाहे आप ऐसे समझें, बात एक ही है। मैं फिर से आपको बताता हूँ, आपको क्लियर करते हैं। 360 डिग्री, 360 डिग्री एक चक्कर में है, इसका मतलब 2 पाई रेडियन। 360 को क्या बोलते हैं, 2 पाई बोलते हैं ना, बताया था ना मैंने अभी आपको कि पाई बराबर होता है 180 डिग्री, तो 2 पाई बराबर कितना होगा, 360 डिग्री, ठीक है। तो 360 डिग्री में एक चक्कर हो रहा है, मतलब 360 डिग्री में रेखीय विस्थापन कितना हुआ, परिधि के बराबर 2 पाई आर. तो 2 पाई रेडियन में 2 पाई आर है, एक रेडियन में कितना होगा, 2 पाई आर बटा 2 पाई आर बचा। इसका मतलब थीटा रेडियन में कितना होगा, अब एक रेडियन में आर है तो थीटा रेडियन में आर इंटू थीटा होगा। आप चाहो तो इसको कैपिटल कर सकते हो, क्योंकि कैपिटल ही अपन ले रहे हैं स्टार्टिंग से। तो यहां से फॉर्मूला बन के आ गया आपके पास। और थीटा रेडियन में जो रेखीय विस्थापन है वो अगर इतना है तो रेखीय विस्थापन बराबर कितना आ गया, आर इंटू थीटा। यही सेम चीज जो अपन ने एंगल बराबर आर का अपॉन रेडियस से निकाला था वो आप ऐसे भी डिराइव कर सकते हो। तो जरूरी नहीं डेरिवेशन का एक ही पैटर्न हो, डेरिवेशन अलग तरह से हो सकते हैं, बट हाँ अपन को रिजल्ट लास्ट में अच्छे से याद रखना होता है। उसके बाद समय का आप और इसमें भागीदारी बना दो, समय की भागीदारी बनाती चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। और इसको ड्राइव करने का भी एक और तरीका हो सकता था, आपको पता है अच्छे से कि v बराबर होता है delta S upon delta T। यहां से क्या आ रहा है, r इंटू थीटा, तो आप इसकी जगह रख दो r इंटू थीटा। तो जैसे r इंटू थीटा रखोगे delta theta upon delta T omega बन जाएगा, v बराबर r इंटू ओमेगा। जो डेरिवेशन अपन ने अवकलन की सहायता से किया, अवकलन लगा के किया, आप वैसे भी डायरेक्ट कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक ही चीज़ को करने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं और रिजल्ट अपन को अच्छे से याद होना चाहिए। एक तो ये वाला फॉर्मूला रिजल्ट है, दूसरा ये वाला फॉर्मूला रिजल्ट है। क्लियर? अब कल की क्लास में जो है अपन इसको और आगे बढ़ाएंगे। कमेंट सेक्शन में आपका होमवर्क ये है कि दोनों फॉर्मूले आपको लिखने हैं, एक एक बच्चे को जो भी इस क्लास में बैठा हुआ है अभी उसको वीडियो अपलोड होने के बाद वापस आना है 15 मिनट में, और कमेंट सेक्शन में जाकर के फॉर्मूला लिखना है v बराबर आर ओमेगा, दूसरा s बराबर आर इंटू थीटा, नाम लिखना है v कौन है, आर कौन है, ओमेगा कौन है, s कौन है, आर कौन है, थीटा कौन है, अच्छे से। तो इसी के साथ मैं आपकी क्लास को एंड करते हैं। नीचे व्हाट्सएप नंबर शो होने लगे हैं, उसके ऊपर आपको मैसेज करना है। मैसेज करते ही व्हाट्सएप पे आपको एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे आप google play store से, फिर आपको वहाँ पे लॉगिन एज ए स्टूडेंट करेंगे, स्टोर टैब का लिंक मिलेगा, स्टोर में आपको अपनी क्लास का कोर्स मिलेगा, जिस कोर्स में आपको नोट्स, टेस्ट सीरीज देखने को मिलेगी, वीडियोस देखने को मिलेंगे, तो वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं ताकि इस साल आपको पढ़ाई में कोई भी दिक्कत ना आए। So guys, thanks for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for daily notifications. Like, subscribe, share करना है, कमेंट सेक्शन में जाकर के बताना है कैसा लगा, और शेयर तो करना ही करना है। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में।